Hey friends, welcome back to my channel and today we are going to study Crossing the Bar by Alfred Lord Tennyson दोस्तों, Alfred Lord Tennyson ने ये पोएम अपने मरने के तीन साल पहले लिखा 1889 में लिखा इन्होंने, four stanzas में ये पोएम divided है तो आये शुरू करते हैं पोएट कहते हैं कि मुझे आसमान में संसेट का सीन दिख रहा है अब यहाँ पर संसेट का जो सीन है, वो एक सिम्बॉलिक लाइन है ये एक सिम्बॉलिक लाइन दिखाए गई है कि अब मेरे पास दिन कम है मैं अब मरने वाला हूँ, मुझे आवाजे सुनाई देती है कि कोई मुझे बुला रहा है और मैं उमीद करता हूँ कि जब मैं C में उत्रूंगा जब मेरी रू, मेरी आत्मा जब C में उत्रेगी तो वो C को disturb बिल्कुल नहीं करेगी फिर पोईट कहते हैं कि मैं चाहता हूँ कि ऐसी लहर आए ऐसी लहर C से आए जो काफी बड़ी हो जो धीरे धीरे मूफ करे जिसमें कोई फोम ना हो मतलब जाग और वो कोई भ्यावा साउंड ना प्रोड्यूस करे फिर पोईट कहते हैं कि मैं चाहता हूँ कि जब मेरी डेथ हो तो गौट के पास जब मैं जाऊं तो मैं किसी को तकलीफ या नुकसान पहुचा कर गौट के पास नहीं जाना चाहता next stanza में पोईट कहते हैं कि शाम आ गई है evening bell के साथ मतलब अब घंटी के साथ शाम आई है मेरा बुलावा आया है जब मैं जाऊं मतलब जब मैं मर जाऊं तो कोई sad मत होना कोई रोना मत कोई भी मुझे sad होकर goodbye नहीं बोलेगा फिर poet कहते हैं कि जब time और place से मैं दूर चला जाऊंगा death की जो लहर है जब वो आकर मुझे ले जाएगी और जब मैं cross कर लूँ see जब मैं cross कर लूँ see तो मैं God को face to face देखना चाहता हूँ Hey friends, thank you so much for watching